हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। आज हम Mudde Ki Baat के इस कार्यक्रम में एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। और ये जो टॉपिक है, आप जैसा कि देख पा रहे हैं, बुद्ध के अवशेष और ramgram devdaha विवाद के बारे में है। तो अभी ये स्थान जो है हाल ही में काफ़ी ज़्यादा चर्चा में था, जिसमें आप नाम दे रहे हैं, देख रहे हैं ramgram का और devdaha का। devdaha कह लीजिए या देवदह कह लीजिए, एक ही बात है। कहीं कहीं पर देवदह भी कहा जाता है और कहीं कहीं पर devdaha के नाम से जाना जाता है। तो इसके माध्यम से, इस चर्चा के माध्यम से सबसे पहले तो हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर ये विवाद क्या है और इस विवाद से संबंधित, या यूं कह सकते हैं कि इस विवाद में आ, से संबंधित जो दूसरे जो स्तूपों की जो बात आई है, उन स्तूपों के ऊपर हम चर्चा करेंगे और बुद्ध के जो बुद्ध के अवशेषों से संबंधित जो स्थल हैं जिन पर स्तूपों का निर्माण कराया गया है, उसकी भी हम कुछ छोटी सी कहानी समझने का प्रयास करेंगे। छोटे मोटे पॉइंट्स हैं जो अच्छे तरीके से आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे जा सकते हैं। इसे आप आर्ट एंड कल्चर के माध्यम से भी देख सकते हैं, सोशल एक्टिविटी के माध्यम से भी देख सकते हैं, आर्कियोलॉजी के के पॉइंट्स जो हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि तो इसकी है ही। इन सब तरीके से हम इसको जोड़ करके पूरे टॉपिक को आज पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं बुद्ध के अवशेष और ramgram devdaha विवाद के बारे में। ठीक है, सबसे पहले हम खबर के ऊपर चर्चा करेंगे। ramgram devdaha ये स्थल है जो कि भारत और नेपाल के बीच में बुद्ध के अवशेषों अवशेषों को लेकर के थोड़ी संकटमय स्थिति में आ गया है। अर्थात बुद्ध के अवशेषों को लेकर के दोनों लोगों के बीच में, यानी भारत और नेपाल के बीच में थोड़े से डिस्प्यूटेड मैटर्स जो है वो चलने शुरू हो गए। इनके ऊपर हम चर्चा करेंगे कि क्या है ये डिस्प्यूटेड मैटर्स, जानेंगे इनके बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं कपिलवस्तु की। कपिलवस्तु भारत और नेपाल, कपिलवस्तु पर भारत और नेपाल दोनों की दावेदारी है। किस प्रकार से ये दावेदारी है कपिलवस्तु पर, ठीक है, इसको अगर हम समझने का प्रयास करें तो भारत में आप सब लोग मालूम कपिलवस्तु वो स्थान है जहां पर भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। उनके पिता जो शुद्धोधन हैं वो इसी शाक्य कुल के से थे और इसी जगह पर वो शासन किया करते थे, कपिलवस्तु के वो राजा थे। तो इस स्थान पर भारत और नेपाल दोनों ने अपनी दावेदारी करी है कि स्थल स्थल जो है वो हमारे यहाँ है और इन्होंने दावेदारी करी है कि हमारे यहाँ है। ठीक है, अब अगर हम मान्यता की बात करते हैं, अगर हम बिलीव्स की बात करें तो ऐसा माना जाता है कि बुद्ध के बचपन के कुछ साल जो है वो devdaha में बीते थे और माया देवी, जिनको आप महामाया कहते हैं, और महाप्रजापति गौतमी की ये जन्मस्थली है। यानी कि बुद्ध की जो माताएं हैं उनकी जन्मस्थली के तौर पर भी इसको देखा जाता है। किसे देखा जाता है? devdaha को, या इसी को हमने कहा था devdaha आप कह सकते हो। तो कहने का मतलब ये है कि जो इनकी माता थी माता, ठीक है, महा माया देवी जिनको कह सकते हैं, ये इनकी माता हैं, जन्म देने वाली माता हैं। और ये प्रजापति गौतमी जो हैं ये कौन है? ये इनकी मौसी हैं। ये इनकी कौन है? मौसी, या यूं कह सकते हैं ये इनकी बहन है महा महामाया की, ठीक है। तो इनके जन्म स्थान भी यहीं पर हैं और बुद्ध का बचपन जो है काफी समय तक यहाँ पर बीता है। तो बुद्ध के बचपन से संबंधित यहाँ पे चीजें हैं। वहाँ के लोग कहते हैं इसके बारे में कि ये बुद्ध का जन्म स्थान है, बुद्ध के बचपन का स्थान है, जहाँ पर इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये स्थान जो है Devdaha जो है ये mahatma buddha का ननिहाल है। अब इस ननिहाल के बारे में हम आगे समझेंगे, लेक्चर के अंत तक जब हम पहुंचेंगे तो हम वहां तक समझने का प्रयास करेंगे। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अगर हम ramgram की बात करते हैं, ramgram वह जगह है जहां बुद्ध के अवशेषों का आठवां हिस्सा है। कहते हैं कि जब mahatma buddha की mahatma buddha को जब निर्वाण प्राप्त हुआ, जिसे आप निब्बान कहते हैं, परिनिब्बान सूत्र में इसकी व्याख्या की गई है, इसके बारे में बताया गया है, तो वो जो निब्बान है या निर्वाण जो है, उस निर्वाण के पश्चात बुद्ध के अंतिम संस्कार के पश्चात आठ भागों में उनको डिवाइड कर दिया गया, उनके अवशेषों को आठ भाग में डिवाइड किया गया। उसके ऊपर भी चर्चा अभी हमारी होगी ही। तो आठ भागों में डिवाइड कर दिया गया, तो जो आठवां हिस्सा है, आठवां हिस्सा है, इसी को लेकर के विवाद हो रहा है। और ये आठवां हिस्सा जो है वो ramgram में है। तो वो ramgram एक्चुअल जगह जो है वो भारत और नेपाल के बीच में डिस्प्यूटेड एरिया के रूप में जानी जा रही है। तो अब इसके बारे में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और जो तमाम दूसरे आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो सारे लोग जो है इसके ऊपर रिसर्च जो है वो कर रहे हैं, और क्या निकलेगा रिजल्ट उसके ऊपर तो हम लोग बाद में देखेंगे। लेकिन अभी भारत जो है वो ये मान रहा है कि ramgram जो है वो भारत के पास में है और नेपाल मान रहा है कि हमारे पास में। इस आठवें हिस्से को लेकर के काफी ज्यादा डिस्प्यूट है और ये आठवां हिस्सा अभी तक प्रत्यक्ष रूप से खोजा नहीं गया है, केवल जो बौद्ध टेक्स्ट हैं उनके माध्यम से पता चलता है कि आठवां हिस्सा वहां पर बताया बनाया गया था, तो उसी को लेकर के डिस्प्यूट है। शेष सात के बारे में क्या हुआ? शेष सात के बारे में अशोक जो है वो उनको पहचानता है और पहचान करके उनके अवशेषों को निकाल करके उन्हें उनके ऊपर तमाम सारे स्तूपों का स्तूपों का निर्माण कराता है। तो वो तो अशोक के बारे में है, अभी थोड़ा सा हम आगे डिस्कशन करेंगे। तो ये जो डिस्प्यूटेड अब जो जगह मैंने आपको बताई कौन कौन सी, एक तो Devdaha और दूसरा जो है ramgram. तो Devdaha के वाले हिस्से में वहां की जो नगरपालिका है नेपाल की, वो इस पर खुदाई करवा रही है और खुदाई करके इसके ऊपर रिसर्च करना चाहती है कि वास्तविकता क्या है। उन्नीस सौ सत्तानवे और 1999 में नेपाल की तरफ से अगर हम देखें तो एक पॉइंट हमको मिलता है, उन्नीस सौ सत्तानवे और 1999 में ramgram साइट का भूभौतिकी जो है वो मूल्यांकन किया गया था, जिसमें नेपाल जिसमें नेपाल के और ब्रिटिश।
ब्रिटिश जो पुरातत्ववेत्ता हैं, पुरातत्ववेत्ता जो हैं, उन्होंने अपना समय बिताया था। और इन पुरातत्ववेत्ताओं ने उन्नीस सौ सत्तानवे और निन्यानवे में जब रामगृह साइट जो है इसको, इसका भूभौगोलिक मूल्यांकन किया तो इस पक्ष में जो है ये बताया है कि यहाँ पर ये जो स्थल है, ये जो ramgram स्थल है, ये वही ramgram स्थल है जहाँ पर रा-, जहाँ पर बुद्ध का आठवां अवशेष जो है वो दबाया गया, बुद्ध का जो आठवां जो अवशेष है उसके ऊपर स्तूप बनवाया गया था। तो ये उसी के रूप में इसको चिन्हित करते हैं और इसे जो है आ, आ, कह सकते हैं कि राष्ट्रीय धरोहर जो है वो घोषित करना चाहते हैं। राष्ट्रीय धरोहर के रूप में, धरोहर के रूप में इसको चिन्हित करने का प्रयास किया जा रहा है। नेपाल सरकार ने जो mahatma buddha का जन्म स्थान है लुम्बिनी ग्राम जिसको बोलते हैं, उसको यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में शामिल करवाया है और इस तरीके से उसको संरक्षण करने का प्रयास भी कर रहे हैं और साथ ही साथ उसी के तरीके से जो ramgram साइट है उसको भी राष्ट्रीय धरोहर में शामिल करने की बात कर रहे हैं। तो जो एक्सपेक्टेड जो रिजर्व साइट्स होती हैं यूनेस्को की तरफ से, जो धरोहर स्थल होते हैं, उन लिस्ट में इसको रखा गया है। ठीक है, अब अगर ये चीजें प्रूफ हो जाती हैं तो इसको फाइनलाइज भी किया जा सकता है। लेकिन अगर हम mahatma buddha के ननिहाल और उनके जो पवित्र अवशेष हैं उनके बारे में उसके उनके बारे में चर्चा को अगर और आगे बढ़ाएं तो यहाँ पर एक नाम आता है आर्कियोलॉजिस्ट का जिनका नाम है पूर्णचंद्र मुखर्जी। तो पूर्णचंद्र मुखर्जी जी ने नेपाल के तिरौल कोट में खुदाई का नेतृत्व किया था। तो 1899 में जब ये खुदाई कराई गई तो उस समय एएसआई ने इनके नेतृत्व में, जो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है उनके नेतृत्व में जो खुदाई करी थी, उसमें तिरौल कोट जो है इस जगह को, इस जगह को ही आ, आपने जो कपिलवस्तु जगह है, कपिलवस्तु, उस जगह के रूप में इसको पहचाना था। लेकिन इसके बाद फिर थोड़े-थोड़े मतलब कह सकते हैं डिस्प्यूट्स होते रहे। बाद में एएसआई ने क्या बताया कि भारत के यूपी में, उत्तर प्रदेश के, भारत के उत्तर प्रदेश में एक जगह है पिपरहवा, तो इस पिपरहवा को कपिलवस्तु के रूप में पहचाना। तो ये भी एक डिस्प्यूटेड मैटर हो गया कि जो पहला जो है वो तिरौलकोट को यहाँ पर बता रहा है और दूसरा जो, जो बैच है वो ये बता रहा है कि इसमें पिपरहवा जो है वो कपिलवस्तु के रूप में पहचान की जा रही है इसकी। तो ये अभी एग्जैक्टली नहीं मालूम हो रहा है कि वास्तविक रूप में वो जो कपिलवस्तु है, जो कपिलवस्तु है वो कौन सी जगह है, वास्तविक रूप में ramgram का वो कौन सा स्थान है, ramgram का वो कौन सा स्थान है जहां पर, ramgram का वो कौन सा स्थान है जहां पर जो आठवें स्तूप के रूप में जिसको पहचाना गया, आठवें अवशेष, आठ, अवशेष के आठवें भाग के रूप में जिसको पहचाना गया था, जहां पे भेजा गया था, जो लोग ले गए थे। और तीसरा जो है, जो Devdaha है, Devdaha जो है, Devdaha, उस Devdaha की पहचान के रूप में भी थोड़े से डिस्प्यूट्स हैं कि वास्तविक रूप में वो ननिहाल वाली जगह कौन सी है। ठीक है।
तो यहां पर एक पॉइंट हमको और ध्यान रखना है, चीनी यात्री फाहियान और ह्वेनसांग ने अपने यात्रा वृत्तांत यानी ट्रेवल्यूक्स लिखे हुए हैं और इन ट्रेवल्यूक के बारे में एक पत्रिका में छपा भी हुआ है, यानी इन यात्रा वृत्तांत के बारे में एक पत्रिका में छपा है। उस पत्रिका का नाम है the Indian journal of archaeology और ये पत्रिका का प्रकाशन किया गया है national trust for promotion of knowledge Lucknow द्वारा। तो national trust of promotion of knowledge Lucknow के द्वारा प्रकाशित एक पत्रिका है जिसका नाम है the Indian journal of archaeology. इस पत्रिका में ये जो ह्वेनसांग है, इस ह्वेनसांग का भारत में सातवीं शताब्दी के आसपास में इसका विजिट हुआ है, इस घटना के बारे में यहां पर बात को बताया गया है। ठीक है, इस घटना के बारे में इस पुस्तक में लेखन है। इस पुस्तक का हम दोबारा उल्लेख करेंगे, दोबारा उल्लेख करेंगे तो हम उसके बारे में एक और विशेष पॉइंट बताएंगे। फिलहाल यहां पर एक और पॉइंट समझते हैं। लुम्बिनी डेवलपमेंट ट्रस्ट की आधिकारिक वेबसाइट, यानी एक वेबसाइट की बात करी जा रही है, लुम्बिनी डेवलपमेंट ट्रस्ट, इसकी जो ऑफिशियल साइट है इस पे किस प्रकार के डेटा मौजूद हैं, अगर हम इसकी बात करते हैं तो इस साइट में जो कोलीय साम्राज्य है, जो कोलीय साम्राज्य है उसकी प्राचीन राजधानी के रूप में इस लुम्बिनी को देखा गया है। माना जाता है कि इनकी जो माता थी वो कोलीय वंश की थी। ठीक है, तो जो कोलीय साम्राज्य की प्राचीन राजधानी के रूप में किसे पहचाना जा रहा है, इस लुम्बिनी डेवलपमेंट ट्रस्ट के आधिकारिक वेबसाइट पे ये जो साइट्स हैं उसको इस रूप में दिखाया गया है। तो एक नई बात यहां पर आ गई। अब इसी वेबसाइट में भी कहा गया है कि यह एकमात्र ऐसा जो अभी भी अपने मूल रूप में है, मतलब ये एकमात्र ऐसी जगह है जो अभी भी अपने मूल रूप में, इसे डिस्ट्रॉय नहीं किया गया है। तो जो सात भाग हुआ करते थे, यानी कि जो सात जगहें थीं जहां पर उन सात अवशेषों को ले जाया गया था, स्तूप बनवाया गया था, उसको तो डिस्ट्रॉय किया गया था। और उसको डिस्ट्रॉय किसने किया था? उसे डिस्ट्रॉय किया था अशोक ने। और इस साइट में यह लिखा हुआ है कि आठ में से सात जो डिस्ट्रॉयड हैं वो अशोक के द्वारा की गई थी। अशोक ने क्यों किया था इसके बारे में भी हम बताएंगे। आठवां जो था वो अभी भी ओरिजिनल फॉर्म में ही है, वही ओरिजिनल फॉर्म के ऊपर ही यहां पर डिस्प्यूट हो रहा है कि क्या वो ramgram है या नहीं। बात समझ में आ रही है कि नहीं? अब देखिए यहां पर एक नाम यहां आएगा विजय कुमार जी का। ये एक, ये जो है महाराजगंज जिले में अधीक्षक हैं, महाराजगंज यूपी का जो महाराजगंज है उस जिले के पुलिस अधीक्षक हैं, और उन्होंने इसके ऊपर काफी ज्यादा रिसर्च करवाया और तमाम सारी जो चीजें हैं इससे रिलेटेड जो एविडेंसेस हैं उसको इकट्ठा करने का प्रयास किया है। तो यहाँ एक चीज हमको और समझ में आती है कि ये जो किताब है, यहाँ पर आपने जो देखा था पत्रिका the Indian journal of archaeology, इस किताब में एक बात का वर्णन और किया गया है। इनके अनुसार इन्होंने बताया है कि बुद्ध के जन्म से पांच योजन पूर्व पैगोड़ा का निर्माण किया गया।
तो वो जो पैगोडा है वो इसी पैगोडा की बात हो रही है जो कि बुद्ध के जन्म स्थल से पांच योजन दूर है, और इसी जगह को Ramgram कहा जा रहा है, इसी जगह को Ramgram कहा जा रहा है। और ये बात जो है, ये बात किसने लिखी है? ये बात वेनसांग ने लिखी हुई है, या हेनसांग की जो ये बात है वो इस किताब में नोटेड है। इसने अपने वृत्तांत में लिखा है इस चीज को कि Ramgram से पांच योजन पूर्व की तरफ, mahatma buddha के जन्म के स्थल से पांच योजन दूर, दूर पूर्व की तरफ जब जाएंगे तो वहां पर ये जो जगह है वहां पर पैगोडा बना है। तो जो बर्मा प्रदेश है, म्यांमार वाला जो बर्मा प्रदेश है, वहां पर इसको क्या बोला जाता है, बर्मा लैंग्वेज में कह लीजिए या फिर तिब्बती लैंग्वेज में कह लीजिए, तिब्बती लैंग्वेज बोल लीजिए या फिर नेपाली लैंग्वेज बोल लीजिए, इन सब जगहों पर ये जो स्तूप है ना, इन स्तूपों को क्या बोला जाता है, पैगोडा बोला जाता है, पैगोडा। तो जब ये आया है तो इसने पैगोडा शब्द का इस्तेमाल इन स्तूपों के लिए किया हुआ है। तो बुद्ध का जन्म स्थान है कपिलवस्तु, तो कपिलवस्तु से पांच मील पूर्व की ओर जो Ramgram है उसके बारे में यहाँ पर इन्होंने साक्ष्य इकट्ठे किए हैं। तो इस हिसाब से वो चीज ये बताते हैं कि ये है Ramgram. अब अशोक के बारे में मैंने आपको बताया कि अशोक जो है उसने सात जो जगहें थी, स्तूप जो बने हुए थे, मूल आठ स्तूप थे, उन मूल आठ स्तूपों में से सात स्तूप जो हैं वो सात स्तूप जो हैं वो डिस्ट्रॉय किए थे अशोक ने, और इनसे जो अवशेष प्राप्त किए, इनसे जो अवशेष प्राप्त किए, यानी कि mahatma buddha की जब मृत्यु हुई तो मृत्यु के होने के पश्चात उनके जो शरीर के आठ भाग जो बांटे गए अंतिम संस्कार के बाद, उन आठ भागों को अलग-अलग लोगों ने ले लिया। किन लोगों ने ले लिया वो अभी मैं आपको बताता हूं। उन आठ लोगों ने आठ अलग-अलग जगहों पे क्या बनवाया, स्तूप बनवाए। उन आठ स्तूपों में से सात स्तूप को अशोक ने तोड़ करके उनमें में से उन जो अवशेषों को फिर से प्राप्त करके केवल आठ जगह तक ही सीमित ना रहें और जगहों तक सीमित रहें और उसको एक्सपेंड किया जा सके। तो इसलिए उसने क्या किया, अशोक ने यहां से अवशेष प्राप्त करके तकरीबन अड़तालीस हजार, ऐसा माना जाता है अड़तालीस हजार अब जो स्तूप है वो बनवाए, स्तूप बनवाए। ठीक है, कितने, लगभग अड़तालीस हजार स्तूप बनवाए इसने। अब वो एक को नहीं तोड़ पाया जो कि अपने मूल रूप में अभी भी है, जो कि अभी मैंने जर्नल में आपको दिखाया कि लिखा हुआ है, आर्कियोलॉजिस्ट, आर्कियोलॉजिकल जर्नल जो यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था उसमें ये लिखा हुआ है अभी भी, the Indian journal of archaeology. तो वो जो आठवां है वो क्यों नहीं तोड़ पाया? उस किताब में, उस आ, ये जो किताब है यहाँ पर आप देख सकते हैं the Indian journal of archaeology, इस किताब में इसका कारण भी बताया गया है। कारण ये बताया गया कि अशोक ने उसे भी तोड़ने का प्रयास किया था, यानी आठवां जो स्तूप है उसको भी नष्ट करके या तोड़ करके उसमें से अवशेष निकालने का प्रयास किया था, लेकिन उसकी रक्षा जो है किसी सर्प के द्वारा या फिर किसी नाग के द्वारा की जा रही थी। ये थोड़ी सी काल्पनिक कहानी जरूर लगती है, लेकिन हो सकता है कुछ समय के हिसाब के हिसाब में या संदर्भ में सत्य हो। तो वो नाग उसकी रक्षा कर रहा था जो जिसको ये हटा नहीं पाए, अशोक जो है हटा नहीं पाए, पराजित नहीं कर पाए और अंततः वो सुरक्षित रह गया। तो वही एक ओरिजिनल फॉर्म में है अभी तक, बाकी सारे जो है वो अलग अलग फॉर्म्स में डिवाइड हो चुके हैं। तो ये है डिस्प्यूट्स जो मैंने आपको यहां पर बताए। अब स्थानीय लोग जो हैं उनकी डिमांड है कि बनार सिन्हा कला गांव और धर्मोली गांव में एक समिति का गठन किया जाए और उस गठन के द्वारा ये चिन्हित किया जाए कि वास्तविक ओरिजिनल जगह कौन सी है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये दोनों जगहें कहां से आ गई। अब बनार सिन्हा कला गांव जो है ये जो यहाँ पर दो साइट्स मैंने अभी आपको दिखाई थी, ये वाली अभी थोड़ी देर पहले जिन हम दो साइट्स की बात कर रहे थे, ये devdaha और दूसरी वाली जो थी आपकी ramgram. तो devdaha वाला जो स्थान है वो devdaha यहीं पर है। devdaha जो है वो बनार सिन्हा कला गांव में ही स्थित है और जो धर्मोली गांव है इस धर्मोली गांव में ही ramgram स्थित है, इसमें ramgram स्थित है। तो अब यहां के जो स्थानीय लोग हैं उनका मानना है कि इसकी खुदाई हो तो सत्यता का पता चले और इसके लिए समिति का जो है वो गठन कर दिया गया है कि devdaha की खुदाई के लिए बनार सिन्हा कला गांव और ramgram के सच्चाई के लिए धर्मोली गांव में जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो आए और वहां पे समिति का गठन करके इसकी खुदाई की जाए। तो जो महा महाराजगंज जो जिला है वहां के जो डीएम हैं वो हैं सत्येंद्र कुमार और इन्होंने राज्य के पुरातत्व विभाग को दोनों स्थलों की खुदाई के लिए एक लेटर लिख दिया। ये लेटर जब लिख दिया तो उस पर एक्सेप्टेंस जो है अब महाराजगंज के तरफ से मिल चुका है, महाराजगंज प्रशासन की तरफ से और यूपी प्रशासन की तरफ से मिल चुका है अनुमति कि आप जो है यहाँ पर खुदाई करके जांच करवा सकते हैं, जिस पे वर्तमान समय में आ, कह सकते हैं कि भारत के दृष्टिकोण से तो खुशी है ही है, लेकिन वहां पर नेपाल में भी इसी तरीके के कार्यक्रम शुरू हो चुके हैं। अब ये जो जगह है बनारसिंह कला, ये जो जगह है ये उन्नीस सौ इक्यानवे में एएसआई की पटना उत्खनन शाखा ने यहाँ पर खुदाई करी थी और यहाँ पर जब खुदाई करी तो यहाँ पर एक खड्डा खोदा, गड्ढा जिसको कह सकते हैं, गड्ढा खोदा था उन्होंने। और वहां जब गड्ढा खोदा तो उसमें से कुछ बौद्धकालीन जो वस्तुएं हैं वो प्राप्त हुई, जैसे कि वहां से स्तूपों के ईंट जो है वो प्राप्त हुए, इससे पता चला कि स्तूप जो है वो ईंट से बनाए गए थे। टेराकोटा की कुछ वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, मोहरें प्राप्त हुई हैं, कुछ पशुओं की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं, मोतियां प्राप्त हुई हैं और कुछ बॉल नुमा आकृति की, गेंद नुमा आकृति की गोल गोल आकृतियां पाई गई हैं और कुछ सांचे पाए गए हैं, मोल्ड्स पाए गए हैं जिसमें शायद मूर्तियां वगैरह ढाली गई होंगी। तो इस तरीके की चीज जो है वो पाई गई हैं। कहां से? ये ये जो devdaha वाला जो स्थान था वहां से, तब जब यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यानवे में खुदाई करी गई थी। अभी दोबारा से खुदाई की बात यहाँ पर करी जा रही है। अब नेपाल ने इस बीच क्या किया, उसके यहाँ का जो devdaha और ramgram साइट है उसको जो है वो यूनेस्को की संभावित सूची में वो शामिल करवाना चाहता है और संभावित सूची में शामिल भी है। तो संभावित सूची में शामिल है, अभी यूनेस्को की धरोहर की सूची में शामिल नहीं है। जब ये डिस्प्यूट कब सॉल्व हो जाएगा, वास्तविक चीजें सामने आ जाएंगी, तब शायद ये भारत की तरफ से या फिर नेपाल की तरफ से जहां से भी इसको शामिल करना होगा यूनेस्को की धरोहर सूची में शामिल हो सकता है। फिलहाल जो वहां का जिला प्रशासन है, महाराजगंज का जो जिला प्रशासन है जिसने लेटर लिखा था, उसको जो है अनुमति मिल गई है। इसके अलावा जिला प्रशासन जो है वो यूपी पर्यटन विभाग को एक प्रस्ताव भी भेजता है। किस बात का प्रस्ताव भेजता है कि टिल देन इसको एक जो है पर्यटन स्थल बनाया जाए और पर्यटन स्थल के रूप में इसको डेवलप किया जाए। और इस प्रस्ताव को यूपी गवर्नमेंट ने स्वीकार कर लिया है और इस प्रस्ताव के आधार पर ग्यारह करोड़ रुपए जो हैं, ग्यारह करोड़ रुपए जो हैं वो सैंक्शन किए हैं दोनों साइट्स के लिए, क्रमशः आठ करोड़ और तीन करोड़। ठीक है, आठ करोड़ रुपए जो है ये ramgram के लिए है, ramgram के लिए, ठीक है। और devdaha जो जगह है, devdaha जो जगह है, इसके लिए तीन करोड़ रुपए सैंक्शन किए गए हैं कि यहां पर आप जो है क्या स्थल, क्या विकसित कीजिए, पर्यटन स्थल के रूप में इसको विकसित कीजिए, पर्यटन स्थल के रूप में। ठीक है, तो ये चीज हमको यहां पर ध्यान रखनी है थोड़ी सी कि ये तब तक जब तक कि सारी सच्चाइयां सामने नहीं आती हैं। अब देखिए यहां पर क्या हुआ कि इसी बीच पंद्रह नवंबर को, बीते पंद्रह नवंबर को जिला प्रशासन ने सोहागी बरवा वन्यजीव अभ्यारण्य के आसपास के स्थानों को कवर करते हुए जंगल में सफारी शुरू कर दी और ये दो मार्गों को चालू किया गया, जिसमें से एक ramgram स्थल है। ठीक है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात हो गई कि धीरे धीरे अगर देखा जाए तो भारत की तरफ से क्या किया जा रहा है, इस चीज को ये रिप्रेजेंट किया जा रहा है कि भाई ये जो स्थान है वो हमारा है और mahatma buddha से संबंधित जो ramgram जगह है वो यही है। ठीक है, अब डिस्प्यूट जो है वो नेपाल की तरफ से क्रिएट कर दिया गया है कि नहीं भाई हमारे यहाँ ramgram है, तो अब फाइनली जांच करानी पड़ेगी तभी मुद्दा जो है सामने आएगा। इसी सब चीजों को ध्यान में रखते हुए यूपी गवर्नमेंट ने नई पर्यटन नीति को मंजूरी दे दी है और तीन जो है तीर्थ सर्किट जो है वो एक तरीके से उन्होंने पर्यटन के रूप में रखे हैं। एक रामायण सर्किट है, एक कृष्णा सर्किट है और एक बुद्धा सर्किट है। रामायण सर्किट में राम की साइट्स को विजिट कराने की बात है, उसको पर्यटन के अंतर्गत लाने की बात है, कृष्णा सर्किट में कृष्ण की, और बौद्ध सर्किट जो है उसमें बुद्ध से संबंधित जो स्थल है उसको कवर करने की बात है, जिसमें कपिलवस्तु, सारनाथ, कुशीनगर, कौशाम्बी, श्रावस्ती और ramgram शामिल है। ठीक है, तो ये बुद्ध सर्किट के अंतर्गत विकसित किए जाएंगे, यूपी गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है।
अब हम mahatma buddha के पवित्र अवशेषों के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ठीक है, देखिए mahatma buddha के जब हम पवित्र अवशेषों की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें बात करना होगा कि mahatma buddha का महापरिनिर्वाण जो है वो कब हुआ। buddha का महापरिनिर्वाण हुआ चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। कब हुआ? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। ठीक है, और उस समय उनकी आयु कितनी थी? अस्सी वर्ष की आयु थी। और ये जो महापरिनिर्वाण है इनका कहाँ हुआ है? ये हुआ है कुशीनगर में। कुशीनगर, देखो नीचे लिखा भी है कुशीनगर, ये कुशीनगर में हुआ है। तो कुशीनगर में इनका परिनिर्वाण हुआ, इस घटना को महापरिनिर्वाण के रूप में जानते हैं। mahatma buddha जो है उनके जीवन से संबंधित चार प्रमुख घटनाएं हैं। एक घटना जो है वो जब घर से निकले उसको बोला गया महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण माना जाता है कि उस समय वो उनतीस वर्ष की आयु के थे जब वो घर से निकले, इसको बोला गया महाभिनिष्क्रमण। इसी तरीके से दूसरी महत्वपूर्ण जो घटना है वो जब उन्हें mahatma buddha को ज्ञान प्राप्त हुआ था, ठीक है, तो उसको बोला गया संबोधि, उस घटना को बोला गया संबोधि। और तीसरी घटना जो है जब उन्होंने पहली बार ज्ञान को बांटा, इसको बोला गया धम्म चक्र पवत्तन, या इसे आप धर्म चक्र प्रवर्तन के रूप में जानते हैं, धर्म चक्र प्रवर्तन। तो धम्म चक्र प्रवर्तन कह लीजिए, धम्म चक्र प्रवर्तन कह लीजिए, एक ही बात है। इसके अलावा चौथा और इंपॉर्टेंट जो घटना है वो है आपका ये महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण के समय उनकी आयु कितनी है? अस्सी वर्ष है। संबोधि की जब घटना हुई तब उनकी आयु जो है वो पैंतीस वर्ष है। धम्म चक्र प्रवर्तन भी इसी पैंतीसवें वर्ष में ही हुआ और अस्सीवें वर्ष में उनकी मृत्यु हुई। तो जिस समय mahatma buddha की मृत्यु हुई उस समय ये अस्सी वर्ष के थे, मैंने आपको बताया। तो कुशीनगर, अब जब जहां पे उनकी डेथ हुई वो जगह थी कुशीनगर, ठीक है, मृत्यु जहां हुई वो जगह कौन सी है? वो कुशीनगर है। तो कुशीनगर के जो मल्ल हैं, एक सार्वभौमिक राजा के रूप में जो है उन्होंने इसका वर्णन किया है। सार्वभौमिक राजा का मतलब क्या है यहाँ पर? सार्वभौमिक राजा का मतलब है कि एक, मतलब आप सोचिए ये तो संन्यासी थे, एक संन्यासी थे ये तो, और इन्होंने राजपाट त्याग दिया था। ये बात अलग है कि इनके जो माता पिता हैं वो एक प्रकार से क्या थे, एक राशि परिवार से थे। इनके पिता जो हैं वो कपिलवस्तु के शासक थे और माता महामाया महारानी थी। महामाया का देहांत जल्द ही हो गया, छह सात दिन के ही थे ये, और उसके बाद इनकी मौस, मौसी जो प्रजापति गौतमी है उन्होंने पाल पोस करके बड़ा किया था। तो ये एक सार्वजनिक राजा के रूप में यहाँ पर मतलब एक राजा की तरह जैसे अंतिम संस्कार होता है वैसा इनका अंतिम संस्कार किया गया, इसीलिए इनको एक सार्वभौमिक राजा माना गया। ठीक है, तो उनके जो शरीर का अंतिम संस्कार है वो इसी रूप में हुआ है, मतलब ऐसे कोई साधारण संन्यासी के रूप में नहीं हुआ है। बोल जब उनकी इस अंतिम संस्कार का समापन हुआ तो उनके इस अवशेष के, ये जो पवित्र अवशेष हुआ इनके शरीर का, इस पवित्र अवशेष के आठ दावेदार हुए। अब वो आठों लोग इन अवशेषों की दावेदारी में जब आने लगे सामने, तो सबसे पहले जो दावेदारी हुई वो पावा के मल्लों की हुई। ठीक है, सबसे पहले अगर देखें तो पावा के मल्लों की हुई, क्योंकि इन्हीं जगहों पर ही, यहीं पर ही ये जो मल्ल थे इन्हीं के ही राज्य में उनकी मृत्यु हुई, तो सबसे पहले दावेदारी उन्होंने करी। लेकिन उसके बाद जो है वो शाक्यों ने दावेदारी करी। उनका कहना था कि बुद्ध तो हमारे ही कुल से ही रिलेटेड थे, तो इन्होंने कहा कि भाई ये दावेदारी इस पर हमारी बनती है, तो ये अवशेष हमें मिलने चाहिए। इसी तरीके से वैशाली के जो लिच्छवी हैं उन्होंने भी दावेदारी करी, और अजात शत्रु जो मगध का शासक था वहां से भी एक दावेदारी आई कि ये हमारे परम मित्र थे तो हमें इनकी दावेदारी मिलनी चाहिए। तो कुशीनगर के मल्ल भी इसी में हैं, आलप अलकप्पा के मल्ल भी इसी में हैं, Ramgram जो है वो भी इसी में हैं। Ramgram के जो कोली हैं उन्होंने भी कहा कि हमें चाहिए। अब ये Ramgram वाली जो जगह है इसी को लेकर के डिस्प्यूट है। और वेठ द्वीप के जो ब्राह्मण थे उन्होंने भी इस पर अपनी दावे रखी, दावेदारी रखी, और ये दावेदारी अंततः चल करके इतनी ज्यादा क्रूशियल हो गई कि आपस में युद्ध की स्थिति आ गई कि भाई हमको चाहिए अवशेष। जब ये डिस्प्यूट बहुत ज्यादा बढ़ गया, यहां पर एक ब्राह्मण थे जिन्होंने, द्रोण नाम था उनका, द्रोण, द्रोण नाम के एक ब्राह्मण थे जिन्होंने ये बताया इन सारे लोगों को कि जीवन भर बुद्ध यही समझाते रहे कि हमें आपस में युद्ध नहीं रखना है, करना है, शांति रखनी है। जीवन पर जिस व्यक्ति ने शांति का पाठ पढ़ाया है उसकी मृत्यु और उसके अवशेष पर आप लोग युद्ध करने को तैयार हैं, अशांति फैला रहे हैं, तो ये सही नहीं है। इन्होंने एक मध्य मार्ग निकाला और कहा कि सभी लोगों की, क्योंकि इनके ऊपर दावेदारी है, तो सभी लोग इनके अवशेषों को डिवाइड कर लीजिए, और इन्हीं इन्होंने ही स्वयं जो है इन अवशेषों को आठ भागों में डिवाइड किया और आठ भागों में डिवाइड करके इन्हें दे दिया, और इन लोगों ने इस पर अपने यहां ले जाकर के उनके जो अवशेष थे उस पर स्तूपों का निर्माण करवाया। ठीक है, स्तूप जो है वो जो कह सकते हैं कि आ, जो पहाड़ी जो भाषा है वहां पर स्तूपों को थूप के रूप में जाना जाता है, थूप, और थूप का मतलब होता है मिट्टी का टीला।
मिट्टी का टीला। तो उस समय इस तरीके के टीले बनवाए गए और इन्हीं आठ टीलों में से सात को खोद करके उनके अवशेषों को फिर से प्राप्त करके कईयों जगहों पर अशोक ने, अड़तालीस हजार जगहों पर अशोक ने क्या किया, उसका एक्सपेंशन किया। ठीक है, समझ में आ गया कि नहीं, क्लियर हो गई बात। अब यहां पर हमको यह समझना है कि दो स्तूप और हैं, इन आठ के अलावा दो स्तूप और हैं। एक स्तूप बनवाया गया था द्रोण के द्वारा, जो कि निर्मित था mahatma buddha के जो अवशेष जिस पात्र में रखे गए थे उस पात्र के ऊपर यह निर्मित है। एक तो ये है, आठ तो ये वाले ओरिजिनल है और दो ये वाले हैं। तो एक द्रोण थे जिन्होंने जिन्होंने ये डिस्प्यूट सॉल्व कराया था, उनके पास में अंत में केवल पात्र बचा। ठीक है, लेकिन जब ये सारा बंटवारा हो गया तो उसके बाद जो है पिप्पली वन के जो मौर्य थे, पिप्पली वन, पिप्पली वन के जो मौर्य थे, इन मौर्यों को, पिप्पली वन के इन मौर्यों को भी क्या मिला, पिप्पली वन के जो मौर्य थे इनको भी ये समझ में आया कि भाई ऐसा कर सकते हैं कि हमको भी चाहिए ये, ये जो अवशेष है ये हमको भी चाहिए। लेकिन तब तक तो सारा बट चुका था। तो पिप्पली वन के जो मौर्य थे उनको केवल राख और जो अंगारे वगैरह थे वो ही मिले। तो राख और अंगारे पर जो स्तूप निर्मित है वो पिप्पली वन के मौर्यों का है, और द्रोण ने जो, जो स्तूप निर्मित कराया वो जो बचा हुआ पात्र जो बचा वो उसके ऊपर उन्होंने इसका निर्माण कराया। तो ये तो हो गए उन स्तूपों के बारे में। अब स्तूपों के ऊपर थोड़ी सी और चर्चा कर लेते हैं तो हमें पता चलता है कि बुद्ध के जो शारीरिक अवशेष थे, जिसे सारी, जिस पर जो है सारिका स्तूप बना है, ये पर बने स्तूप सबसे जीवित और बौद्ध मंदिर जो है यहीं पर पाए जाते हैं। बौद्ध मंदिर वही स्तूप ही है एक तरीके से, जिनको आप चैत्य के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, इनको पाली भाषा में चैत्य बोला जाता है। अशोक के बारे में मैंने आपको बताया कि इन आठ स्तूपों में से सात को उसने खोला था और उसमें से चीजों को पा करके अन्य अन्य जगहों पर स्तूप बनवाए थे। यहां पर हम एक स्तूप की बात करना चाहते हैं, बर्मी स्तूप की। ये बर्मी स्तूप की एक गाथा है कि जब महा mahatma buddha को ने जब महापर जहां जब उनको संबोधि प्राप्त हुआ, तो संबोधि प्राप्त होने के पश्चात यानी बोधत्व की घटना घटित होने के पश्चात जब वो आगे बढ़े तो क्योंकि वो व्रत में थे उस समय, तो जब उन्होंने अपना व्रत तोड़ा तो दो कह सकते हैं व्यापारी थे जिनका नाम था तपस्सु और भल्लिक। ये दो व्यापारी भाई थे, व्यापारी बंधु थे, ये व्यापारी बंधु थे। और ये जो व्यापारी बंधु हैं, इन व्यापारी बंधुओं ने क्या किया, इन व्यापारी बंधुओं ने इन्हें शहद खिलाया।
ऐसा कहा जाता है। और इस तरीके से उनका वो व्रत टूटा। तो इसके बदले में mahatma buddha ने अपने सर से आठ बाल निकाल करके, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूं, आठ थे या चार थे, इसको लेकर के मैं कंफ्यूज हो रहा हूं, जहां तक मुझे लगता है ये आठ थे। आठ जो, जो केश हैं, केश के भाग जो हैं या आठ बाल जो हैं वो निकाल करके दिए, और ये व्यापारी उन बालों को लेकर के बर्मा चले गए और वहां के राजा को दिए, जिस पर वहां पर बर्मी स्तूप बना। ठीक है, तो ये बर्मी स्तूप है। ये केश धातुओं पर स्तूप बनने का यह प्राचीनतम साक्ष्य है, जो कि बर्मा में सबसे ज्यादा पूजनीय है। मैंने बताया आपको कि पाली भाषा में इसे थूप कहते हैं और थूप का मतलब होता है टीला। किसका टीला? मिट्टी का। और ये मिट्टी के जो टीले होते हैं ये एक प्रकार से पाली भाषा में पूजा स्थल के लिए यूज होते हैं। तो इसीलिए जब ये बाल के ऊपर जब स्तूप बना तो वहां पर पूजा वगैरह वहां पर होनी शुरू हो गई। तो ये एक प्रकार से वहां के पूजा स्थल भी है और सबसे ज्यादा पूजे जाने वाले पूजा स्थलों में से यही है। अब हम पारंपरिक रूप से अगर स्तूपों की बात करते हैं तो स्तूप आठ प्रकार के हैं। अब ये आठ प्रकार के स्तूप कौन-कौन से हैं? पद्म स्तूप, जिसे पाली भाषा में पुदुम छोटेन कहा जाता है, ठीक है, तो पुदुम छोटेन ये लुम्बिनी में है। पुदुम छोटेन या जो पद्म स्तूप है, अगर हम इसकी बात करते हैं तो पद्म का मतलब होता है, पद्म का मतलब होता है कमल। और एक कथा के अनुसार अगर हम देखें, कमल, कमला नहीं कमल, कमल जो है, इस स्तूप को कमल स्तूप कहा जाता है, पद्म स्तूप कहते हैं। ऐसा इसलिए कहते हैं, जब mahatma buddha का जन्म हुआ तो माना जाता है कि जन्म के तुरंत बाद वो सात कदम चले, सात कदम चले, और जब सात कदम चले तो प्रत्येक सात कदम पर एक एक कमल का फूल बन गया, कमल का, कमल का फूल बना, ठीक है, ये कमल का फूल बन गया। इसी की याद में पद्म स्तूप है। और जन्म कहाँ हुआ है? लुम्बिनी में, इसीलिए इस जगह का नाम है लुम्बिनी, ठीक। इसके अलावा दूसरे की अगर हम बात करते हैं तो ये बुद्धत्व स्तूप है, जिसे छांगचुब स्तूप के नाम से जाना जाता है। और आप सब लोगों को मालूम है कि बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुआ है वो कहाँ प्राप्त हुआ है? वो, वो गया में, बोध गया में प्राप्त हुआ है। इसलिए ये बुद्धत्व स्तूप जो है ये भगवान के, भगवान बुद्ध जो हैं, या इनको हम mahatma buddha कहते हैं, mahatma buddha जो हैं, इन्होंने जब जहां पर ज्ञान प्राप्त किया तो ज्ञान प्राप्ति की स्मृति को ये दिखाता है, रिप्रेजेंट करता है। तो ये सारे स्तूप किसी न किसी घटना को रिप्रेजेंट करते हुए। इसी तरीके से धम्मचक्र पवत्तन स्तूप है, और आपको मालूम है कि धम्मचक्र पवत्तन क्या है? ये ज्ञान, प्रथम बार जो ज्ञान बांटने की जो घटना हुई है उनकी, उसको रिप्रेजेंट करता है, जिसे ताशी गोमांग छोटेन कहा कहा जाता है। और आप सबको मालूम है कि घटना सारनाथ में हुई थी, इसलिए इसको सारनाथ में स्थापित किया गया। इसी तरीके से एक है अष्ट प्रतिहार्य स्तूप।
तो mahatma buddha ने अष्ट प्रतिहार्य स्तूप की अगर हम बात करें तो एक जगह है श्रावस्ती। श्रावस्ती जो है उत्तर प्रदेश का सबसे निरक्षर जिला माना जाता है। श्रावस्ती जो जगह है, इस श्रावस्ती पे उन्होंने आठ चमत्कार किए, आठ प्रतिहार्य किए। ये प्रतिहार्य जो है इसको चमत्कार कहा जाता है। आठ जो है चमत्कार किए। हालांकि mahatma buddha ने अपने अनुयायियों को और शिष्यों को प्रतिहार्य करने से मना किया है, लेकिन इन्होंने आठ प्रतिहार्य किए थे और ये आठ प्रतिहार्य कहाँ हुए हैं? श्रावस्ती में हुए हैं, इसीलिए श्रावस्ती में ही है अष्ट प्रतिहार्य स्तूप। ठीक है, इसके बाद अगले स्तूप की अगर हम बात करते हैं तो ये है देवलोक अवतरण स्तूप। देवलोक अवतरण स्तूप जो है इसको बोला जाता है लहबाब छोटेन, और ये जो है संकिसा में। अब इसका क्या महत्व है? इसका महत्व ये है कि देखिए एक टर्म यहां पर आएगा वर्षावन। mahatma buddha ने टोटल 45 वर्षावन किए, 45 वर्षावन किए। वर्षावन क्या है? बुद्ध के अनुसार जो बौद्ध भिक्षु है, जो बौद्ध भिक्षु है, बौद्ध भिक्षु, ठीक है, ये जो बौद्ध भिक्षु है इसे किसी स्थान पर रुकने के लिए नहीं कहा गया है। केवल ये वर्ष में, इसमें कहा गया है, mahatma buddha ने कहा है जो 12 महीने, 12 महीने में 4 महीने जो है वो ज्ञान बांट, 8 महीने जो है वो ज्ञान बांटना है और 4 महीने वर्षावन में रहना है। और जब बुद्ध वर्षावन में होते हैं या बौद्ध जब वर्षावन में होते हैं तो वो कहीं पर भी विचरण नहीं करते हैं, मना ही है उस समय विचरण करने की। तो स्वयं बुद्ध ने 45 वर्षावन किए। अब ये 45 और ये वर्षा काल में होते थे, जब बारिश का समय है तो समय विचरण नहीं हो रहा है, शेष समय में विचरण हो रहा है, ज्ञान जो है वो बट रहा है। और ये वर्षावरण वन खत्म होने के पश्चात एक साल में एक बार एक प्रक्रिया भी होती है जिसमें वो स्वयं के किए गए अपराधों की स्वयं से माफी भी मांगते हैं। तो उसके बाद वो नए वस्त्र भी धारण करते हैं और उसके बाद आगे का प्रक्रिया शुरू होता है। तो ये वर्षावन की बात हो रही, तो 45 वर्षावन किए। अब इन 45 वर्षावनों में दो वर्षावन जो हैं वो बड़े रहस्यमयी हैं। एक वर्षावन जो बहुत रहस्यमयी है वो है कौशाम्बी का, उसके बारे में भी हम आगे चर्चा, चर्चा करेंगे। एक जो है वो कौशाम्बी का वर्षावन है, ये भी बहुत आश्चर्यजनक है। और दूसरा वर्षावन जो है वो आपका, दूसरा जो वर्षावन है ये आपका देवलोक में हुआ है। ये कहाँ हुआ है? देवलोक, जगह का नाम। दूसरा वर्षावन देवलोक में हुआ है, इसीलिए देवलोक का अवतरण बोला जाता है इसको। देवलोक वर्षावन में क्या हुआ, ये वही जगह है, ये देवलोक वही जगह है, इसी जगह में तुषित लोक एक जगह है, तुषित लोक, देवलोक में एक जगह है तुषित लोक, इसी को तुषित लोक भी कहते हैं। ठीक है, देवलोक या तुषित लोक, यही जो जगह है जहां पर mahatma buddha ने महामाया को धम्म जो है वो स्वीकार करवाया था और उसके बाद वो धम्म की अनुयायी हो गई थी, या अपनी माता को, प्रजापति गौतमी जो है उनको, माता को धम्म जो है वो स्वीकार करवाया, तो उसकी अनुयायी हो गई थी। तो इस जगह को बोला, अब इस जगह पर ज्ञान देने के पश्चात वो पहली बार जहां पर अवतरित हुए, मतलब जैसे जो वर्षावन होता है ना, वर्षावन में गायब हो गए, अब नहीं दिख रहे हैं वो कि कहाँ हैं बुद्ध। उसके बाद वो अचानक से प्रकट होंगे जब वर्षावन समाप्त हो जाएगा, तो उसको बोलते हैं प्रकटीकरण, उसको बोलते हैं अवतरण। तो इस देवलोक घटना के पश्चात जो उनका अवतरण हुआ वो संकिसा में हुआ, इसीलिए देवलोक अवतरण स्तूप जो है उस घटना को रिप्रेजेंट कहाँ किया, किया गया है, संकिसा में किया गया है। इसके अलावा एक स्तूप है मैत्री स्तूप। मैत्री स्तूप मैत्री यानी कि फ्रेंडशिप को रिप्रेजेंट करने के लिए है। तो कहते हैं mahatma buddha के जो राजगीर के, राजगीर जिसको आप राजगृह भी कहते हैं, यहाँ के राजा थे, हर्यक वंश के राजा थे बिंबिसार। बिंबिसार, तो ये जो बिंबिसार हैं ये इनके फ्रेंड थे, उनके साथ मित्रवत व्यवहार थे इनके, mahatma buddha के मित्रवत व्यवहार थे उनके साथ। तो इसी वजह से इस विहार को हम लोग क्या बोलते हैं, इस विहार को हम लोग मैत्री स्तूप के नाम से जानते हैं। यहां पर मैत्री स्तूप का निर्माण, इस, इस फ्रेंडशिप को मेमोराइज करने के लिए इसको मैत्री विहार के रूप में जाना जाता है। हालांकि बिंबिसार ने ही mahatma buddha को पहला विहार भी, पहला विहार भी भेंट किया था, और ये पहला विहार जो है ये बांस का था, जिसे वेणुवन बोला गया। क्या बोला गया? वेणुवन विहार। तो वेणुवन विहार सबसे पहला विहार है जो इनको दान में मिला था। और इसी स्तूप पर, इसी मैत्री स्तूप पर ही अगर हम बात करेंगे तो सत्या का चिन्ह है। इसी मैत्री स्तूप पर सत्या का चिन्ह है। सत्या या सतिया लिखा रहता है कहीं कहीं। सतिया यानी कि स्वास्तिक, इस पर स्वास्तिक का निशान है, ये भी हमको ध्यान रखना है। ये सतिया या स्वास्तिक का निशान वाला जो स्तूप है वो कौन सा है? वो मैत्री स्तूप ही है। और इसमें कई जगहों पर जो स्तूप हैं वो आपस में, कई जगहों पर जो स्वास्तिक हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं, जिन्हें श्रीवत्स कहा जाता है। तो श्रीवत्स का मतलब हो गया, यहां लिख दे रहा हूं, श्रीवत्स का मतलब हो गया जुड़े हुए स्वास्तिक। श्रीवत्स का मतलब हो गया जुड़े हुए, जुड़े हुए स्वास्तिक, जुड़े हुए स्वास्तिक। ठीक है, अब हम बात करेंगे विजय स्तूप की। विजय स्तूप, आपने यहां पर कौशाम्बी स्तूप के बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले चर्चा करी थी और मैंने कहा था आगे बताएंगे। देखिए यहां पर लिखा था, दो सबसे आश्चर्यजनक हैं, एक तो देवलोक वाली घटना और दूसरी कौशाम्बी वाली। तो कौशाम्बी वाली घटना में आश्चर्य क्या था? कौशाम्बी वाली घटना में आश्चर्य यह है कि ये कौशाम्बी में भी इन्होंने एक वर्षावन बिताया है, और कौशाम्बी का जो वर्षावन है, कौशाम्बी का जो वर्षावन है वो उन्होंने जंगल के, जंगल के पशु पक्षियों के साथ बिताया है।
ठीक है, पशु पक्षियों के साथ बिताया है, बंदर, हाथी, इनके साथ बिताया है। और जब तक ये रहे तब तक उनसे सांकेतिक भाषा में चर्चा करिए। किस भाषा में? सांकेतिक भाषा में चर्चा किए। और जैसे इसका सबसे बढ़िया उदाहरण है, आपने बंदर के बारे में सुना होगा, तो उन्होंने कहा, उन्होंने मुंह पे ऐसे उंगली रख करके बुरा मत बोलो, तो वो एक बंदर जो मुंह पे उंगली रखता है। उसके बाद बुरा मत सुनो, बुरा मत देखो, ये वाला बंदर आपने देखा होगा। ये जो बंदर है, ये जो प्रतीक है, बंदर का प्रतीक है इस तरीके का, ये चित्रात्मक रूप में फिर प्रकट होना शुरू हो गया और फिर तमाम सारे जो देश हैं उसमें इसका विकास हुआ। तो इस पर मूर्तियां बनाई जानी शुरू कर दी गई, जापान उपान तक सब गई हैं। तो सांकेतिक चर्चा करके उनको जो है इन्होंने ज्ञान दिया है, एक तरीके का समझाया है। पर नहीं, पशुओं को भी उन्होंने दीक्षित किया है, पशु पक्षियों को भी सांकेतिक भाषा में उनसे वार्ता करी है। तो पशु पक्षियों में, पशु पक्षी जो है वो तिर्यक योनि के हैं। किस योनि के हैं? तिर्यक योनि के हैं। और माना जाता है कि इस प्रकार की प्रक्रिया से, इस प्रकार की प्रक्रिया से उन्हें तिर्यक योनि से मुक्ति मिल गई। तिर्यक योनि से क्या मिल गई? मुक्ति मिल गई, या इस पर उन्होंने विजय प्राप्त कर ली, विजय प्राप्त की, तिर्यक योनि पर विजय प्राप्त कर ली इन पशु पक्षियों ने। और इसी चीज को मेमोराइज करने के लिए, देखिए स्तूप कोई जरूरी नहीं है कि भगवान के शरीर के अवशेषों पे ही बने। स्तूप इस उनकी जो उनकी याद में जो घटनाएं घटित हैं उसकी याद में भी बनाए जा सकते हैं, जिसका ये उदाहरण है। ठीक है, आपसे पूछ ही लिया जाए कभी कि क्या सारे स्तूप इसी पर ही निर्मित है, तो ऐसा नहीं है। इसे नामग्याल छोटेन के रूप में जाना जाता है, जो कि कौशाम्बी में है। और अंतिम जो है वो है निब्बान स्तूप, जो कि आपको मालूम ही है महापरिनिर्वाण को, महापरिनिर्वाण की जो घटना जहां पर घटित हुई है उसको रिप्रेजेंट करता है, जो कि कुशीनगर में। ठीक है, तो ये मैंने आपको बताया कि ये है आपके सारे के सारे जो प्रमुख जो अवशेष थे, पवित्र अवशेष जो थे, उनके बारे में बताया। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आया होगा इस प्रमुख घटना के बारे में और उससे जुड़ी अन्य जानकारियों के बारे में। तो हालांकि एएसआई के द्वारा अभी चर्चा किया जाना बाकी है इस बात पर कि क्या वास्तविक रूप में इस पर किसका अधिकार होने वाला है, ये जल्द ही जो है खबर जब आएगी तो हम फिर से इसको एक बार कवर करेंगे। फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही। जाते जाते एक प्रश्न आपके समक्ष है, उत्तर देते जाइएगा। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे पुरानी पत्थर की संरचना है और मौर्य राजा अशोक द्वारा बनवाई गई थी? सांची स्तूप, अमरावती स्तूप, पेशावर स्तूप या नागार्जुन कोंडा स्तूप? आपको अपने प्रश्न का उत्तर इसी लेक्चर के कमेंट सेक्शन में देना है और इस लेक्चर की पीडीएफ जो है वो आप हमसे यहां से प्राप्त कर सकते हैं इस टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ करके। और अपने विचारों को और मेरे साथ जुड़ने के लिए यहां पर भी आप जुड़ सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पे। फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही। मुलाकात करेंगे अगले सत्र में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।